Hello friends, welcome back to Ayurveda Academy. I am doctor Deepika Belwal. आज हम पढ़ेंगे स्रोतस, है ना। तो स्रोतस पढ़ने से पहले सबसे पहले हमें ये देखना है कि स्रोतस के अंदर हमें पढ़ना क्या क्या है। हम कुछ भी पढ़ते हैं सबसे पहले ये देखा करो कि इसमें पढ़ना क्या क्या है, उसको पॉइंट बनाया करो, पॉइंट वाइज लिखा करो, उसके बाद आप पढ़ा करो। क्योंकि ऐसे अगर रैंडम कुछ भी स्टार्ट कर दोगे कहीं से भी तो वो बहुत हौच पौच हो जाता है। और अगर हम सिस्टमेटिकली पढ़ते हैं कि यार ये टॉपिक का नाम है, चलो तो इसके अंदर हमें पढ़ना क्या क्या है, तो ईजी हो जाता है कंपेरेटिवली। तो स्रोतस के अंदर हमें क्या क्या पॉइंट्स पढ़ना है? संख्या, तो काउंटिंग कितनी होती है इनकी, फिर मूल, इनके मूल कौन कौन से हैं चरक सुश्रुत के अकॉर्डिंग, फिर स्रोत दुष्टि हेतु, किन कारणों की वजह से ये स्रोतस में दुष्टि आती है, फिर स्रोत दुष्टि लक्षण, कि अगर ये स्रोतस दुष्ट हो जाता है तो लक्षण मतलब सिम्टम्स क्या क्या हमें देखने को मिलते हैं। तो बस इन चार पॉइंट्स के अंदर हमारा स्रोतस टॉपिक कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं संख्या। संख्या मतलब काउंटिंग। तो इसकी संख्या क्या होती है? आचार्य चरक ने माने हैं तेरह स्रोतस, ठीक है। और सुश्रुत ने क्या माने हैं? द्वादश नहीं, द्वाविंशति मतलब बाईस, और इसको बोलते हैं कुछ लोग ग्यारह पेयर्स में, ठीक है, पेयर ग्यारह पेयर्स और बाईस, श्लोक में बाईस है, द्वाविंशति स्रोतासी, ठीक है। तो तेरह है इसने माने, इसने बाईस मतलब ग्यारह पेयर्स, तो आप ऐसे याद रखना ग्यारह तेरह, ठीक है। और चरक ने क्या नहीं माना है? चरक ने आर्तवह नहीं माना है, ठीक है। और सुश्रुत ने क्या क्या नहीं माना? सुश्रुत ने अस्थि, मज्जा प्लस स्वेद वह नहीं माना है। तो आपको इतना याद रखना है पहले, ठीक है। तेरह ग्यारह पेयर्स, हम्म। और क्या नहीं माना है? अस्थि मज्जा स्वेद नहीं माना है इसने, सुश्रुत ने। और चरक ने क्या नहीं माना? आर्तव नहीं माना। इतना तो याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ये हो गया काउंटिंग की बात। अब आता है नेक्स्ट मूल। मूल से हम क्या ले सकते हैं? मूल से हम ओरिजिन भी ले सकते हैं, प्लस मूल से हम ले सकते हैं कंट्रोल, जो फंक्शंस को कंट्रोल करता है, जो स्रोतस के फंक्शंस को कंट्रोल करता है, विच कंट्रोल फंक्शंस, ठीक है, और ओरिजिन। तो सबसे पहले हम स्रोतस के नाम देख लेते हैं। पहले हमने क्या याद रखा था? बस कि चरक के तेरह है, आर्तव नहीं, सुश्रुत के बाईस मीनिंग ग्यारह पेयर्स, अस्थि मज्जा स्वेद नहीं, ठीक है। अब हम सबसे पहले इनके नाम देख लेंगे, उसके बाद हम फिर हर एक के मूल देखेंगे, ठीक है। तो इसके नाम के लिए सबसे पहले क्या करना है? सबसे पहले आपको याद रखना है प्राण, ठीक है, जैसे मैं बोलूँ ऐसे ही याद रखना सीक्वेंस है, प्राण, उदक, अन्न, ठीक है, ये तीनों हो गए। उदक मतलब जल, पानी, फिर अन्न। इसके बाद हमें सातों धातुएं याद रखनी है। धातुएं क्या होती है? रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, सातों धातु होगी। तो टोटल कितने हो गए? तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस हो गए। अब क्या बचा बचा है चरक के? तीन, ग्यारह, बारह, तेरह, ठीक है। तीन ये हो गए, दो हो गए। अब आता है इसमें पुरुष, मूत्र और स्वेद। तो तेरह हो गए, चरक के तेरह हो गए, है ना। इसको ऐसे ही याद रखना आपने, तो याद रहेंगे, ठीक है। पहले याद रखना ये जो वाइटल्स हैं, क्योंकि खाना पीना ज़रूरी होता है और ये प्राण होता है, खाना पीना प्राण होता है हमारे, खाना पीने से ही प्राण है, हमारे बॉडी के फ्यूल आई है, हमारी बॉडी एक मशीन है। तो अन्न और जल जो हम फूड इंटेक करते हैं, वाटर लेते हैं, वो हमारे लाइवलीहुड के लिए बहुत नेसेसरी है, हमारे प्राण है। तो इन तीनों को ऐसे याद रखना है। फिर सातों धातुएं याद रखनी है। फिर मल जो हमारे हैं, मल कितने हैं? तीन, मल, मूत्र, पुरुष और स्वेद, यही हमारे मल होते हैं। तो ऐसे आपके तेरह हो गए, इनको याद रखना है आपने, ठीक है। सबसे पहले ये चरक के तेरह हो गए। अब सुश्रुत में क्या होता है, अब हम सुश्रुत में क्या याद रखेंगे? सुश्रुत में हमें ये ये याद रखना है कि सुश्रुत ने क्या नहीं माना है, है ना। सुश्रुत ने नहीं माना है अस्थि, मज्जा और स्वेद, ये तीनों सुश्रुत ने नहीं माना है, ठीक है। तो तेरह में से तीन हटा दो, कितने होते हैं? दस। तो सुश्रुत ने कितने माना है? ग्यारह पेयर्स ना, ग्यारह याद रखना। तो दस बचा कौन? एक। एक क्या माना है इसने? आर्तव। इसने आर्तव एक्स्ट्रा माना है, क्योंकि हमने चरक में लिखा था कि चरक ने आर्तव नहीं माना है, तो इसने क्या माना है? आर्तव। आपको ऐसे ही याद रखना है, ठीक है। और तरीके से अगर आप अलग अलग याद रखोगे तो आप भूल जाओगे बस। तो चरक का हमने एज इट इज़ लर्न करना है और सुश्रुत का हमें बस यही याद रखना है कि सुश्रुत ने अस्थि मज्जा स्वेद नहीं माने, तो तेरह में से तीन गए दस, और एक एक्स्ट्रा माना है क्या है वो आर्तव, बस इतना याद रखना है। तो हो गए सुश्रुत के ग्यारह पेयर्स और चरक के तेरह, ठीक है, ये हो गया। अब हम देख रहे हैं इसके प्रॉपर मूल हर किसी के, ठीक है। ये आगे वह है ना, जैसे मैंने ये लिखा है ना, रस, रस वह स्रोतस बोलते हैं इसको, रक्त वह स्रोतस, वह मतलब बहना, रक्त का जो वहन करे, मतलब रक्त जिसके अंदर बहे, रस का जो वहन करे, मीनिंग रस जिसके अंदर बहे, मांस वह स्रोतस, मेद वह स्रोतस, मेद के अंदर, मेद जिसके अंदर बहे, अस्थि वह स्रोतस, मज्जा वह स्रोतस, शुक्र वह स्रोतस, ऐसी उदक वह स्रोतस, प्राण वह स्रोतस, उदक वह स्रोतस, अन्न वह स्रोतस, ठीक, पुरुष वह स्रोतस, मूत्र वह स्रोतस, श्वेत वह स्रोतस। तो सबके आगे वह लगाना है आपको। तो हमने तीन कॉलम बनाए हैं, ठीक है, स्रोतस, चरक और सुश्रुत। स्रोतस में स्रोतस के नाम होगा और मूल चरक ने कौन सा मूल माना, सुश्रुत ने क्या माना, दोनों का इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आता है प्राणवह स्रोतस, ठीक है। प्राणवह स्रोतस का आचार्य चरक ने क्या माना है? हृदय प्लस महास्रोतस, ठीक है, चरक के अकॉर्डिंग मूल क्या है? हृदय प्लस महास्रोतस प्राणवाह का। और आचार्य सुश्रुत ने क्या बोला है? हृदय तो सेम है चरक के जैसा, बट इन्होंने महास्रोतस की जगह बोल दिया है रसवाही धमनिया। ठीक है, रसवाही धमनिया सबसे पहला हो गया। तो हृदय तो कॉमन है, आपको ऐसे याद रखना है प्राणवाह इज इक्वल टू हृदय प्लस, जैसे ऐसे याद रखना आपको हृदय प्लस चरक महास्रोतस सुश्रुत रसवाही धमनिया। ठीक है, नेक्स्ट आता है उदकवह। उदकवह स्रोतस के मूल में चरक ने क्या बोला है? तालु मूलम क्लोम च, मतलब तालु प्लस क्लोम। क्लोम एक कंट्रोवर्शियल भी बोलते हैं इसको, मतलब इससे कुछ लोग पैलेट रहते हैं, कुछ बहुत अलग अलग मीनिंग होता है, आपको ये याद रखना बस तालु क्लोम, क्लोम से बहुत अलग अलग मीनिंग आता है। ठीक है, तो फिलहाल आप बस इतना याद रखो, तालु क्लोम, तालु क्लोम, तालु क्लोम, तालु क्लोम। ठीक, तो उदक वह का मूल क्या है? तालु क्लोम। और आचार्य सुश्रुत ने भी सेम बोला है इसमें। ठीक है, चरक सुश्रुत दोनों ने उदक में सेम बोला है। नेक्स्ट आता है अन्नवह। अन्नवह का क्या बोला है आचार्य चरक ने? आमाशय, अन्न मतलब फूड कहाँ जाता है? स्टमक। ठीक है, तो आमाशय मतलब स्टमक, तो आमाशय और वाम च पार्श्व, वाम पार्श्व। ठीक है, आमाशय और वाम पार्श्व। बट आचार्य सुश्रुत ने क्या बोला? सुश्रुत ने बोला है आमाशय तो सेम है, ठीक है, प्लस जैसे रस प्राण वाले में डिफरेंस था ना, रसवाही बोल दिया था, ऐसे ही वाम पार्श्व की जगह इन्होंने बोला है अन्नवाही धमनिया, अन्नवाही धमनिया। ठीक है, जैसे इसमें प्राण में डिफरेंस है वैसे ही अन्न में डिफरेंस है, आमाशय सेम है और अन्नवाही धमनिया बोल दिया जो आचार्य चरक ने बोला वाम पार्श्व। अब रस का चरक ने क्या बोला? हृदय प्लस दस धमनिया, हृदय प्लस दस धमनिया। और सुश्रुत ने क्या बोला? सेम एज प्राण, प्राण की तरह ही बोला। और प्राण में क्या था? हृदय रसवाही धमनिया। ठीक है, यही इसमें भी है, रस में भी है, रस और प्राण सुश्रुत के सेम है। ठीक है, नेक्स्ट आता है रक्तवह। बस मैं ये लिख रही हूँ, आगे वह वह आप लिख देना। ठीक है, तो रक्तवह में क्या बोला है चरक ने? क्या बोला है चरक ने? माना है वृषण और शैफ। और सुश्रुत ने क्या बना है? वृषण प्लस स्तन। ठीक है, अब नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट पुरुष। पुरुष का क्या माना है चरक ने? पक्वाशय और स्थूल गुद। और सुश्रुत ने पक्वाशय और गुदा।
ठीक है, इतना याद रखना, इसने स्थूल गुदा बोला, इसने गुदा बोला ओनली। अब आता है पुरुष मूत्र, ठीक है, मूत्र का क्या बोला आचार्य चरक ने? वस्ति वंक्षण, वस्ति और वंक्षण। और सुश्रुत ने वस्ति प्लस मेद। अब लास्ट बचता है स्वेद, ठीक है, स्वेद का क्या बोला हुआ है? मेद और लोमकूप, मेद और लोमकूप, और सुश्रुत ने नहीं माना है। ये सारे हो गए मूल, ठीक है। अब जैसे मेद बोला, स्वेद का मेद, तो मेद क्या मतलब होता है? फैट, ठीक है। और फैट जब बर्न होता है तो स्वेटिंग होती है, ये सबको पता है, जिम वगैरह एक्सरसाइज करता है तो एक स्वेटिंग होती है तो सब बोलते हैं फैट बर्न हो रहा है। तो स्वेद ऐसे याद रखना है कि फैट होगा प्लस लोमकूप। लोमकूप क्या होता है? जो हमारी हेयर फॉलिकल्स होते हैं ना बॉडी में, तो उनके जो कूप वो जहाँ से निकलते हैं बेसिकली, उनका होल होता है जो, उनको कहते हैं लोमकूप। तो ऐसे आप याद रख सकते हैं कि कूप मतलब हो गया होल्स, ठीक है। तो स्वेट निकलेगा जब फैट बर्न होगा तो स्वेट निकलेगा, ठीक है। और स्वेट कहाँ से निकलेगा? होल्स होता है जो हमारी स्किन पे होल्स होते हैं छोटे छोटे, उन्हीं से निकलेगा, तो लोमकूप। और इस छोटे छोटे होल्स से हेयर्स लगे होते हैं, ठीक है। ये लोम है, लोम मतलब हेयर, जो बॉडी हेयर्स होते हैं, और कूप मतलब ये, ठीक है, तो होल्स हैं। तो ये जो होल्स हैं यहाँ से स्वेट निकल रहा है, और स्वेट कैसे निकल रहा है? फैट बर्न हो रहा है। तो मेद और लोमकूप याद हो गया आपको स्वेद के लिए, ठीक है। अब स्टार्टिंग से देख लेते हैं एक बारी। हम्म। हृदय और महास्रोतस, प्राण के लिए हृदय महास्रोतस, ऐसे प्राण है, प्राण सबसे बड़ी चीज़ है, तो इसलिए महा, महा एक ही में आया है, महा प्राण के लिए सबसे बड़ी चीज़ हमारे लिए प्राण है, प्राण है तो हम है, तो हृदय याद रखना है, हार्ट सब बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। ब्रेन के बाद हार्ट ही इंपॉर्टेंट होता है, ब्रेन यहाँ पे कहीं है नहीं तो हार्ट है, हार्ट किस में आएगा? प्राण में। चरक ने हार्ट सिर्फ प्राण में बोला। और सुश्रुत का ऐसे याद रखोगे आप, हृदय और रसवाही धमनियाँ प्राण में भी है और सेम है रस में, प्राण और रस में यही है, ऐसे याद रखना है आपको, ठीक है, सेम एज प्राण। अब उदक का तालुक्लोम, तालुक्लोम मतलब होता है पैलेट और ये पैलेट के अराउंड का रीजन, ऐसे आप याद रखो अभी, ठीक है। तो तालुक्लोम दोनों ने माना, ये भी याद रह जाता है, ठीक है। तालु मतलब पैलेट है, गल सूखता है जब प्यास लगती है तो ड्राइनेस होती है ना पैलेट पे, तो ये भी याद रह जाएगा। और अन्न, वह अन्न मतलब खाना, आमाशय मतलब स्टमक, ठीक है। स्टमक और वाम पार्श्व मतलब स्टमक के साइड वाला एरिया बोल सकते हैं उसका लेफ्ट वाला एरिया, तो जो भी ऑर्गन्स इन्वॉल्व है, है ना, पेनक्रियास वगैरह, उनको हम ले सकते हैं। तो इसे ऐसे याद रख सकते हैं। और सुश्रुत का अन्नवाही धमनी, ये आपको याद रखना पड़ेगा कि सुश्रुत ने कौन कौन सी चीज़ें जिसमें सुश्रुत ने चरक का बस फर्स्ट वाला लिया है, सेकंड चेंज कर दिया। देखो सबसे पहले प्राण में उसने, ठीक है, ऐसे आप इसको लिखना, <clears throat> सुश्रुत ने चरक का फर्स्ट लिया है प्लस सेकंड वाला चेंज कर दिया है, ऐसे कौन कौन से हैं, ठीक है, ठीक है।
ये कौन कौन सा है? सबसे पहला प्राण, जैसे प्राण में देखा था आपने, है ना, हृदय बोला है बट रसवाही बोल दिया महास्रोतस की जगह। अब नेक्स्ट प्राण के सिवा नेक्स्ट कौन सा ऐसा करा है उन्होंने? उन्होंने करा है अन्न, ठीक है। अन्न में भी आमाशय तो उन्होंने बोला है चरक के जैसा, बट फिर वाम की जगह अन्नवाही धमनियां कर दिया, सेकंड हो गया। अब नंबर थर्ड आता है, थर्ड आता है मेद। मेद में भी इन्होंने क्या करा था? मेद में इन्होंने वृक्क तो करा है बट प्लस कटी कर दिया है ना, वृक्क वपावान था, यहाँ पे वृक्क प्लस कटी कर दिया, ठीक है, मेद आ गया थर्ड। अब नंबर फोर्थ क्या आता है? फोर्थ आता है शुक्र। शुक्र में इन्होंने वृषण तो किया है बट वृषण के साथ स्तन कर दिया, जबकि यहाँ पे शैफ था। शैफ का मतलब भी मेढ्र होता है, ठीक है, शैफ और मेढ्र एक है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट है पुरुष। पुरुष में भी है पक्वाशय सेम है, गुदा की जगह स्थूल गुद की जगह गुद कर दिया है, ठीक है, पुरुष हो गया। अब नंबर सिक्स्थ है मूत्र। मूत्र में भी वस्ती सेम है, ठीक है। तो ये छह ऐसे हैं, आप ऐसे लर्न रख सकते हो, अगर आपको भूलता है तो, अगर याद रहता है तो अच्छी बात है, अगर आपको भूलता है तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि ये जो छः हैं तो इसमें चरक का फर्स्ट बोला और सेकंड चेंज कर दिया सुश्रुत ने, ठीक है, इन छः में, और दो तो सेम माना है, कौन सा, प्राण और रस तो सेम माना है इसने, ठीक है। रस भी तो भूलता है, सॉरी सॉरी, इसमें रस भी इंक्लूड कर देना आप सात, ठीक है। रस, रस में भी तो माना है ना, जैसे चरक ने क्या बोला है रस में, चरक ने बोला हृदय और दस धमनियां, और सुश्रुत ने क्या बोला सेम एज प्राण, प्राण में क्या हृदय और रसवाही, तो ये चेंज हो गया। ये सात ऐसे हैं जो चरक का फर्स्ट और सेकंड चेंज हो गया, ठीक है। अब, अब ऐसा चीजें आती है कि सुश्रुत ने क्या बोला, चरक प्लस एक्स्ट्रा माना है सुश्रुत ने, ठीक है। अब इनमें क्या क्या इंक्लूड होगा, नंबर वन रक्त, रक्त में चरक ने क्या माना था, यकृत प्लीहा, सुश्रुत ने क्या बोला प्लस रक्तवाही धमनियां। एंड सेकंड मांस, मांस में चरक ने क्या बोला स्नायु त्वचा, सुश्रुत ने ऐड कर दिया रक्तवाही धमनियां, ठीक है। ये दोनों ऐसे हैं जो चरक का एक्स्ट्रा माना है सुश्रुत ने। ये हो गया सात आठ नौ। अब ऐसा है जो चरक और सुश्रुत का सेम है, ठीक है। आप ये याद रखना अलग से, तो कभी नहीं भूलोगे आप अगर ऐसे याद रखोगे तो। पूरा सेम सेम है तो क्या है, उदक सेम है, ठीक है, फर्स्ट उदक सेम है, और क्या सेम है, उदक ही सेम है टोटल तो, है ना। पुरुष थोड़ा थोड़ा सेम है, स्थूल गुद और गुद, बट डिफरेंस हो जाता है, तो बस उदक याद रखना है, उदक दोनों का सेम है। और ये साथ में फर्स्ट चरक का जैसा है, सेकंड चेंज कर दिया सुश्रुत ने, और इसमें सात जो है चरक के जैसा फर्स्ट है, सेकंड चेंज कर दिया सुश्रुत ने, और ये है चरक प्लस एक्स्ट्रा, ठीक है। तो ये आपका मूल कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो आप इस वीडियो को अगर बार बार देखोगे तो आपको ये मूल लर्न हो जाएंगे और हमेशा याद रहेंगे अगर आप इस तरीके से लर्न रखते हो। और अब हम इसका नेक्स्ट पार्ट देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, उसमें नेक्स्ट पार्ट में हम पढ़ेंगे स्रोतोदुष्टि हेतु। तो thanks for watching, bye bye.